जैहिन देखिए एक बार फिर से भारत और नेपाल के रिष्ट के बीच में वही जो पुराना नक्सा विवाद था उसको दुबारा इस्टार्ट हो गया है एक्ट्वल गौर्मेंट पर इस चीज का डिसीजन्स के असर गौर्मेंट पर जरूर देखे जाते हैं इसका काफी असर देखा जाता है नेपाल पहले तो मोनार्की था यहां राज तंत्र हुआ करता था बाद में नेपाल में कभी लोक तंत्र आया फिर चेंजिंग होती गई फिर संभीधान बना कई सारी चीजी होई नेपाल में पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं है जैसे बिहार सकते था हैं तो कभी इदर से उधर होती होते रहता है वैसे नेपाल में हैं में इन ओना है यह पूरा चाइंगे प्रोचाइन यह प्रो इंडिया तो बना सकते हैं यह नोंत के इस gesam जब गड़्बंधन की सरकार बनती है तो गड़्बंधन में आ जाते हैं प्रचंड सहाब अब प्रचंड रही थी दव्वा साब मिलके गड़्बंधन में तो इंडिया से ठीक ठाक थे अभी यहां से गड़मंदन तूटके प्रचंट साब की गड़मंदन हो गई है केपी सर्मा ओली साब के साथ तो अभी वह प्रोचाइना होते जा रहे हैं लोग तो ओली साब शुरुवात से प्रोचाइना है आखिर इसके बीच में भूमी विवात क्या है और य फिर तरह की गवर्मेंट की आईडिय चलती है वहां पर क्या ना कि NEPाली की में जार्टीय मेंणर्चि में मधेसिया है तो यह है वहतत है कि मतलब ये व बहरकी है MAPI यहां है ये वह हैं से करके न कि मतलब रिक अपनी-पनी आइडियो जी जीतने पर तो जैसे भारत में आप काम करता है कभी ben petty काम करता है कभी च्छेत्र वाद करत तो को ओली साब का क्या है कि anti India संतिमेंट से उजीच ना चाहते है कभी बें बोलिखन कि इंडियन कोरों अधे शीर कंभी बॉलते राम जी हमारे यह जनम दолот Deaf memory कज कि मोईजु की सरकार यह भी ना मतलब वहला कर रहा है मोईजु कि इंडिया आउट अभी वहां पर बहुत जाए दिक्कत है तो हम लोग समझते हैं कि अंग्रेज जब थें तो वह नेपाल के साथ युद्ध किये और एंगलो नेपाली युद्ध हुआ और यह युद्ध की सम समाप्ती 1816 के सुगावली के संधी के दारा यह समाप्त हुआ था अब यह संधी में क्या-क्या चीज यह थी इसको हम लोग समझ जाते हैं दिखिए सुगावली की संधी में यह था कि रिसाइट किया गया कि पूरव साइड में मेची नदी जो होगी वह सीमा बनाईगी नेपाल की यहां नेची नदी और इस साइड में महाकाली नदी महाकाली नदी सीमा बनाईगी सुगावली की संधी हो गई 1816 में यहां पर यहां एक ऐस और आप जैश Tian Tha जिसको लेकर नेपाल कहता है कि ये एरिा इस रेखा के उधर चला गया है, वो मेरा है यहां पर, इसलिए आप नेपाल के ओल मेप में देखेंगे, तो आपको यहां किसी भी तरह की कोई मारकिंग देखने को नहीं मिलेगी, यहाँ यहां देखेंगा, तो हल यह क्या चीज विवाद है तो यही एरिया यह जो हलका सा नोक निकला हुआ है न उत्राखंड में यही वाला एरिया है तो दीके ये उत्राखंड का इधर हो लिया ये नेपाल हो गया महाकाली नदी जो है वो दो धाराओं से मिल कर बनती है वहाँ पर उसकी एक साखा निकलती है लिम्पिया धूरा से जो पतली साखा है ये वाला साखा पतली साखा है और इसी महाकाली नदी की एक साखा निकलती ह यह महाकाली नदी यहां पर मिलके अब प्राब्लम कहा रहा है कि अगर इसका उद्गम अस्तल लेपुलेख माना जाएगा तो यह पूरा एरिया भारत का हो जाएगा लेकिन अगर इसी महाकाली नदी का उद्गम अस्तल लिंपया धूरा को माना जाएगा तो यह एरिया नेप तो अंग्रेजों ने लिंपिया धूरा वाले इस नदी को कहा था कि यह वाला बॉर्डर रहेगा तो 1816 में जनसंख्या भी नहीं थी यहां कोई रहता भी नहीं था लेकिन यहां से चीन से व्यापार करना इजी था तो अंग्रेजों ने 1816 के बाद 1860 में इसका उद नक्सा मे ना इस पर कुई अपत्य जता ही तो साल तक कोई अपत्य नहीं जताया गया अब नेपाल का क्या कहना है कि ये लिम मनें नदी अ истории हम नहीं मांने के हमें कि हमल ये महा काली नदी का हो नइंस ये लिम्पिया धूरा से होता अब अगर इसे नेपाल मान लेगा लिंपिया धूरा से हो रहा है तो लिंपिया धूरा बीच में जगा पड़ता है काली काला पानी और यह जगा पड़ता है आपका लेपुलेख तो लिंपिया धूरा काला पानी लेपुलेख यह पूरा एरिया जो है यह एरिया नेपाल को चला जाएगा अब इसको ओली साहब राष्टी मुद्दा बना के चुनाओं में कुछ फाइदा चाहते हैं लोकतंत्र की एक खराबी हो जाती है ना कि एलेक्शन जो हता है पार्टी पॉलिटिक्स हमेशा से देश के ऊपर में अनमेचूर देशों में देखा गया जैसे इंड हटा के इसलिए बनाए गया था कि अपनी बात पर रहो ना कि कौन सी पार्टी जादे इसकूल खुलवाई किस पार्टी में इनिवर्स्टी जादे आए ना मतलब हम लोग किसी एक पार्टी के समर्थक और दूसरे पार्टी के कट्टर भी रोधी हो जाते हैं और यह लोकतं में धरातल अस्तल पर सरकार बदलने से कोई खास फर्क देखने को नहीं मिलता है पहले भी सड़क नाली मुहले अच्छी सिक्षा इस सब के लिए लड़ रहे थे हैं आज भी वही लड़ रहे हैं तो यही बात वहां नेपाल में भी है वो इसी को मुद्दा बना रहे हैं और अगर लेपुलेक के जगा लिम्पया धूरा हो गया तो यह नेपाल को चला जाएगा यहां पर तो यही विवाद है यही एक्स्ट्रा एरिया आजएगा हलाकि यहां एरिया में कोई रहता नहीं है लेकिन भारत के हिसाब से देखेगा तो यह कोना काफी जरूरी है क्योंकि इसी पहाड थोड़ा सा डाउन है और यहां से नेपाल में चाइना जाया सकता है और यहां हमारा कैलास परवत है यहां पर कैलास मांसरोवर वहां हमारा बहुत बड़ा तिर्थरस्तल है संकर जी का मुख्य अस्थान कैलास परवत ही है यहां पर तो हमारे लिए यह स्ट्रे यहां का एरिया की जनगर्णा नेपाल में होती थी तो भई अब वो कई ऐसी थी नेपाल को भी तो सो साल तक भी रोध नहीं किया उन्हें भी सोचना चाहिए इस चीज को दूसरा अगर नेपाल बहुत हट धर्मिता अपनाते हुए इस एरिया को ले लेता है तो इसे केवलो मनोवज्यानिक जीत कर सकता है क्योंकि नेपाल की ना दुस्मनी चाहिना से ना भारत से नेपाल और यहां भारत के लिए दिक्कत होगा इन केस अगर भारत वहां बीजा और पास्पोर्ट सिस्टम कर देता है आज नेपाल से कोई भी आदमी बीजनस करने भारत में आ जाता ना तो कहीं ना कहीं नेपाल के लोगों को भी लगेगा ना कि काफी जादे मतलब लॉस होगा बेटर होगा इस एरिया को लेंड आफ फ्रेंडशिप घोसित कर दिजे कि दोस्ती का जमीन भाई नेपाल भी रहो यहाँ पे भारत भी रहो नेपाल के सेना पर मुख को भारती है सेना अपना सेना पर मुख मानती है और भारत की सेना भी नेपाल के सेना पर मुख को अपना सेना पर मुख मानते हैं तो जैसे भारत का कोई सेना पती बनता है ना तो उसे नेपाल के यहाँ ऑनररी सेना पर मुख बना दिये जाता है और वहाँ का भी यहाँ इतना खुश हा बीजनस ठंडी की दिन में कमबल बहुत सारा नेपाल के लोग यहां के करते इस सुगोली संधी में ये वाला तो हो गिया महाकाली नदी से जो विवाद का एरिया था, मेची नदी साइड में कोई विवाद नहीं है, ये को बिहार में नया विवाद है, सुगोली की संधी जब 1816 में हुई थी, तो कहा गया था, ये गंडक नदी जो है जब बिहार में प बिच बढ़ना च own Saanty से इन नदिया इधर घीस दॉक्त रही है मतलब इन नदिया नेपाल का एरिया काथتे जा रिए इन अदिया का प्पेड़ कीनत भारत में आते जाएगा यानि यानि इधर से मटी काट रहिएligen और इधर मटी बढ़ारी हेżenia, इधर की मटी बढ़ारी है, इधर की मटी बढ़ारी है, तो भागते यह dear का एधर क्पजी आ रहा है हमारा पूरा जमीन कबजी आ रहा है, और नेपाल का यही ही एरिया जो नीचे का खेती लाएगा, बाकि तो पहाड CVS नदी को रोको, समझे ध्यान से 1816 के इसी सुगौली की संधी में सुस्ता भूमी विबात किया था कि इस नदी के नरायनी नदी हो गया इसे वो लोग नरायनी नदी कहते हैं और हम लोग जीप और गंडक कहते हैं तो नेपाल के लोग नरायनी नदी कहेंगे हम लोग उसे गंडक नदी कहेंग और घूमते घूमते ये नदी जो पहले इधर से जा रही थी वो घूमते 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 इधर चल गई अब भाईया नेपाल तो उस पार होता है तो एक समय था जब सुस्ता नदी इधर थी अब ये सुस्ता सहर नेपाल में था अब ये नदीया इसे घूम गई है नदीया ऐसे घूम गई तो सुस्ता वाला जगह यह आ गया भारत में अब भारत का कहना है कि तुम नदी उस पार नहों तो नेपाल कर नदीया घूम गई तो हम का करें यहां पर भाई इभी बाद गड़ जबकि सुस्ता जगह बहुत अच्छा खेती के लिए हैं आप तो यह दोनों क किसी का तो नेपाल का जादे लॉस ओगा फाइदा चाइना का अल्टिमेतली किसी देश में राजनीतिक मदभेध हो सकता है सांस्कितिक मदभेध अभी और बारत जादे एक दूसरे से जुड़ा हूँ अशुस करता है नेपाल बस दिखने में तो आप पहाडी एरिया है तो एक जैसा लगते हैं तो यह आपको पूरा इसका आइडिया होना चाहिए हाला कि हमारे हिसाब से एरिया जो भीवादित है उसे फ्रेंट्सिप वाला एरिया करके और साय रूप से भारत को वहां पर अपनी मजबूत पकड़ बत अधरा खंड से भी लगती है तो इस अब के लिए भी आप लोग तयार रहिएगा और यूपीसी के लिए तो बापू सभागार में 6 अपरेल नीट वालों के लिए इवनिंग में और यूपीसी वालों के लिए 6 अपरेल को सुबह में 10 बजे तो यह सब लोग बापू को समझे होंगे मिलेगे नेक्स्ट क्लास में जैहिन